टीवी सीरियल्स के कई गिर्दार लोगों की जुबान पर रटे हुए हैं इन्में से कई कलाकार तो ऐसी हैं जो 10 सालों से ज़्यादा टीवी पाटी के हुए हैं और कुछ जल्दी फ्रॉप होकर अपने घर लोड गए क्योंकि भई परदे पर काम मिलना इतना आसान भी नहीं है लेकिन कुछ कलाकार ऐसे भी है जिन्होंने अपने टीवी करियर की शुरूआत एक छोटे से रोल से की और लोगों के चहेते बन गए तो आईए जानते हैं ऐसे ही कुछ टीवी कलाकारों के बारे में देखा जाये तो इस मामले में सबसे ज़्यादा किस्मत एक्टरेस मौनी रोई की खुली है क्योंकि वो जल्द ही अक्षे कुमार के साथ फिल्म गोल्ड में नजर आने वाली है मौनी ने एकता कपूर के सूपर हिट शो क्योंकि सास भी कभी बहुती में छोटा सा रोल कर एक्टिंग करियर की शुरूआत की थी क्रिस्टल डिसुजा छोटे परदी की खुबसूरत एक्टरेसेस में की नी जाती है इन्होंने भी सफलता की सीडी पर चड़ने से पहले काफी स्ट्रगल किया क्रिस्टल को पहला ब्रेक सीरियल कहे ना कहे में किंजल के रोल में मिला था आजकल क्रिस्टल सीरियल बेलन वाली बहु में लीड रोल में नजर आ रही है सुनील ग्रॉवर भी देश के कोने-कोने में डॉक्टर मशूर गुलाठी, गुत्थी और रिंकु भावी के किर्दार में पॉपुलर है हाला कि उन्होंने यहां तक आने का सफर एक छोटे से रोल थे किया था उन्होंने साइलेंट कॉमेडी शो गुटरगू और चला ललन हीरो बनने जैसे शोस से अपने एक्टिंग करियर की शुरूआत की थी कविता कौशिक भी टीवी सीरियल का जाना माना चेहरा है उन्होंने अपने एक्टिंग करियर की शुडूआत सीरियल के सर और कहानी घरगर की जैसे शोज में छोटे छोटे रोल आदा कर की थी लेकिन उन्हें असली पॉपुलरिटी टीवी सीरियल एफ आयार में इंस्पेक्टर चंदर मुखी चोटाला के किरदार के रूपे मिली एक तकपूर के कई सीरियल में छोटे छोटे रोल करने वाले एक्टर करन पटेल आज टीवी पर सिक्का जमाय हुए है उन्हें तो टीवी का शारुक खान तक कहा जाता है फिलहाल वो स्टार प्लस के पॉपुलर शो ये है मोहबते में लीड रोल में नजरा रहे है गौतम रोड टीवी इंडिस्रीज का बेहत पुराना चहरा है कई सीलिस में काम करने के बाद गौतम को कई बॉलिवुड फिल्मों में देखा गया है जिसमें कि फिल्म अक्सर टू में वो हाल ही में नजरा आये थे फ्लेम मीडिया रिपोर्ट